कहानी की स्टार्टिंग में हमें दिखाया जाता है कि जाओ यूनजी जो है वो ली होंगे पे हमला कर देता है, जिस वजह से ली होंगे का मास्क जो है वो उतर जाता है और उसे देखकर युनजाई जो है वो उसे देखते रह जाता है। और इस बात से ली होंगे जो है वो काफ़ी ज़्यादा नर्वस हो जाती है और वहाँ से जाने लगती है और जाते हुए बताती है कि वो तीन महीने बाद यहाँ आएगी। और जाओ यूनजी जो है वो अभी भी ली होंगे को देख रहा होता है और उसके बारे में ही सोचता है और कहता है कि मैं तुम्हारा वेट करूँगा। और यहाँ पर ये बात जो है वो ली होंगे सोच रही होती है, जिसके बाद हमें तीन महीने बाद का सीन दिखाया जाता है, जहाँ पे जाओ यूनजी जो है वो उसी पेड़ के नीचे बैठा होता है और कहता है कि मास्टर ने मुझे कहा था कि सभी ब्यूटीफुल लोग जो है वो लायर होते हैं। किसी ने मुझसे कहा था कि वो तीन महीने पहले आएगी और वो अभी तक नहीं आई, वो सच में ब्यूटीफुल लायर है। और तभी वहाँ पे ली होंगी आ जाती है और वो कहती है कि क्या तुम पीचेस का वेट कर रहे हो। और आते ही वो अपनी न्यू स्क्वाड दिखाती है और बताती है कि मैं सेवन डे लेट आई हूँ, यानी कि मतलब तीन महीने कंप्लीट होने के सेवन डेज़ बाद, इसीलिए जाओ यूनजा ऐसे बोल रहा था। जिसके बाद यहाँ पे इन दोनों की फ़ाइट स्टार्ट हो जाती है और यहाँ पे जाओ यूनजी जो है वो काफ़ी अच्छे से ली होंगिया का सामना करता है और एक हाथ से भी फाइट करता है जो कि काफ़ी यूनिक होती है। और ये देखकर ली होंगिया पूछती है कि ये कौन सी टेक्नोलॉजी थी। जाओ यूनजी बताता है कि ये उनके यहाँ की सीक्रेट टेक्निक है और साथ में उससे ये भी कहता है कि वो इतनी ज़्यादा खूबसूरत है फिर भी वो मास्क पहन के क्यों रहती है। और उसका ऐसा बोलने के बाद जो ली होंगिया है वो अपना मास्क उतार देती है, जिसे देखकर जाओ यूनजी जो है वो काफ़ी ज़्यादा खुश होता है और उसे देखता ही रह जाता है। लेकिन जो ली होंगिया है वो अभी भी फाइट के ही मूड में होती है। जिसके बाद यहाँ पर दोनों ही अपना फाइट वगैरह स्टार्ट करने लग जाते हैं। और इसकी नकली स्क्वाड जो पहले भी आपने शायद देख चुकी है, इसकी डिसिपल वो पर्पल ड्रेस वाले फैंगसोंग की जैसी स्क्वाड है इसकी। जिसके बाद यहाँ पर ली होंगे भी जो है वो अपनी बहुत सारी पीच ब्लॉसम के फ्लावर्स ले आती है और उसकी टेक्नोलॉजी देखकर जो जाओ यूनजी है उसे ली होंगे काफ़ी ज़्यादा खूबसूरत लगती है। जिसके बाद इन दोनों की यहाँ पे काफ़ी अच्छी खासी फाइट जो है वो स्टार्ट हो जाती है। एंड यहाँ पे मुझे लगता है कि जो जाओ यूनजी है वो तो प्यार के सपने सजा रहा है और ली होंगे उससे फाइट करने में लगी हुई है। और आखिरकार काफ़ी देर इन, इनकी फ़ाइट चलने के बाद इनकी फ़ाइट खत्म होती है और जो ली होंगी है वो कहती है कि वो कि तुम काफ़ी ज़्यादा स्ट्रॉन्ग हो, उसके बाद भी तुम माउंटेन पे क्यों रहते हो। जाओ यूनजी है वो बताता है मेरे मास्टर ने मुझे कहा था कि मुझे माउंटेन पे रहना है वरना काफ़ी सारे लोगों की जान जा सकती है। जिस पर ली होंगी कहती है कि मैं यहाँ आई हूँ ताकि तुम्हें यहाँ से लेके जा सकूँ। और इस पर जो यूनजी है वो कहता है कि मुझे अपने मास्टर से परमिशन लेनी पड़ेगी। और जो ली होंगी है वो कहती है कि तुम्हारे मास्टर कितने ज़्यादा स्ट्रॉन्ग है। जिस पर जो यूनजी है वो बताता है कि वो काफ़ी ज़्यादा स्ट्रॉन्ग है मुझसे, तुम मुझसे मुकाबला नहीं कर पाओगी और वो यहाँ पर एक साल बाद आएंगे। जिस पर ली होंगे कहती है कि ठीक है, मैं बाद में एक साल बाद यहाँ पे आऊँगी और फाइट करके उनसे तुम्हें यहाँ से लेके जाऊँगी। जिसके बाद हमें यहाँ पे तीन लोगों को दिखाया जाता है जो कि शायद जाओ यूनजी के मास्टर होते हैं, मास्टर अंकल, जिनमें से दो का नाम बताया गया है और एक का नाम लुओ शेंग है और दूसरे का यिन चैंगसोंग। और अभी तक ये सारी बातें जो है वो तैंग लाई साउसी और वुजिन को बता रहा होता है और साथ में ये भी बताता है कि उसे बस इतना ही पता है। उसने अपने सेकंड मास्टर से इसके आगे की स्टोरी पूछी थी पर उन्होंने नहीं बताया, उसके बाद क्या हुआ उसे नहीं पता। और ये सारी बातें सुनने के बाद जो वुजिन है वो कहता है कि मैं काफ़ी टाइम से सुनियान सिटी में हूँ पर मैंने तो अभी तक एक बार भी बाइली दोजिन को नहीं देखा। जिस पर साउसी उसे याद दिलाता है कि बाइली दोंगजिन कोई और नहीं बल्कि वही पर्सन है जिसके साथ तुमने वाइन पी थी। और ये याद आने के बाद जो वुजिन है वो फिर से एक क्वेश्चन करने लग जाता है कि जाओ यूनजी है वो माउंटेन से कभी गया क्यों नहीं। जिस पर साउसी उसे बताता है कि जाओ यूनजी के बारे में बहुत सारी रूमर्स हैं और बताता है कि वो बॉर्न हुआ था सनस्टोन में, इसीलिए वहाँ पर माउंट वेंशन के सीनियर सेलेस्टियल मास्टर जो है वो उससे मिलने आए थे, क्योंकि जाओ यूनजी जो है वो भगवानों का पुनर्जन्म माना जाता है और इसीलिए वो माउंट वेंचन में रहता है और वहाँ से बाहर नहीं जाता, क्योंकि माउंट वेंचन के मास्टर लिन मास्टर लिन को ऐसा लगता है कि अगर जाओ यूनजी माउंटेन से बाहर गया तो वहाँ पे हर जगह सनसेट हो जाएगा और अंधेरा छा जाएगा, जो कि ताइकिन सिटी से रिलेटेड है। एंड ताइकिन सिटी जो है वो ली वुजिन की न्यू स्क्वाड का भी नाम है, ताइकी स्क्वाड। और ऐसा भी कहा जाता है कि जो वुजैन है वो अगर माउंट वेंचन में रहेगा तो वहाँ पे सभी कुछ ऐसे ही स्टेबल रहेगा और सब लोग खुश रहेंगे। और यहाँ पर ये सारी बातें सुनकर जो तैंगलाई है वो कुछ सोच रहा होता है और शाओसी उसे देखकर उससे पूछता है, जिसके बाद तैंगलाई बताता है कि उसको उसके मास्टर ने भेजा था सुनियान सिटी में किसी का वेट करने के लिए, लेकिन उसको छः साल हो चुके हैं सुनियान सिटी में और अभी तक वो उस इंसान का वेट कर रहा है। जिसके बाद तैंगलाई साउसी से पूछता है कि क्या तुम सच में यहाँ पे पैसों के लिए आए हो? और साउसी कहता है कि हाँ, पैसे बहुत इंपॉर्टेंट है। जिसके बाद तैंगलाई कहता है हाँ, तुम्हारे एट हंड्रेड सिल्वर टेल्स। जिसके लिए साउसी मना करता है और बताता है कि नहीं, एट मिलियन सिल्वर टेल्स। जिसके बाद तैंगलाई फिर से साउसी से पूछता है कि क्या वो सच में वो इंसान नहीं है जिसका वो वेट कर रहा है? और इस पर साउसी कहता है कि अपने लिए किसी और मैन को ढूंढ लो, मेरे पीछे मत पड़ो। और इस पर तैंगलाई कहता है कि बकवास बंद करो वरना मैं तुम्हें मार दूंगा। और शाओसी कहता है कि क्या तुम इस बात का फ़ायदा उठा रहे हो कि मेरी Martial Arts स्किल लॉक्ड है? और ये सब सुनकर जो वुजिन है वो कहता है कि मैं थोड़ा और अल्कोहल लेने जाता हूँ। जिसके बाद हमें सीन दिखाया जाता है माउंट वेंचन के डोर का, और यहाँ पर हमें वुजिन के मास्टर अंकल दिखा मार्शल अंकल दिखाए जाते हैं। और यहाँ पे हमें एक फ्लैशबैक, जो कि फ्लैशबैक सोच रहे होते हैं, जहाँ पे वो और उसके एक फ्रेंड होते हैं जो पहले भी दिखाए गए थे, एंड वहाँ पे वो मार्शल आर्ट की प्रैक्टिस कर रहे होते हैं। और साथ में वो बताते हैं कि जब वो माउंट वेंचन गया था तो वहाँ पर उसने एक यूनिक पावर देखी थी पीच ब्लॉसम की, और साथ में वहाँ से एक लड़की को आते हुए भी देखा था जो कि बहुत ज़्यादा खूबसूरत थी, और वो पीच ब्लॉसम की पावर उसी की थी और उसकी पावर्स देख के मैं हैरान हो गया, जो कि मुझे बहुत पसंद आई। और अपने फ्रेंड की ये सब बात सुनकर मार्शल अंकल जो है वो पहुंच जाते हैं माउंट वेंचन के गेट पर। वहाँ पे बहुत सारे डिसिपल्स जो है वो उन्हें रोकने की कोशिश करते हैं, लेकिन वो सभी लोगों को अपनी इलेक्ट्रिक की पावर से मारकर आगे बढ़ जाते हैं और जाओ वू चैन के पास आते हैं और उससे कहते हैं कि मैंने सुना है तुम्हारी पावर्स कुछ ज़्यादा ही अच्छी हैं, इसीलिए मैं उन्हें एक बार टेस्ट करना चाहता हूँ। और ये बात सुनते ही जो जाओ वू चैंग है वो उनका हाथ कट कर देता है और अब वो बिना हाथ के ही हैं। जिसके बाद प्रेजेंट सीन दिखाया जाता है और वो कहते हैं कि जाओ वू चैन, मैं वापस आ चुका हूँ। और हमें वापस से सीन दिखाया जाता है तैंगलाई और शाओसी का, जो कि बहुत ज़्यादा ड्रंक हो चुके होते हैं और आपस में ही कुछ अजीबो गरीब सी बातें कर रहे होते हैं और दोनों एक साथ बेहोश हो जाते हैं। जिसके बाद वहाँ वुजिन आता है एक और वाइन का जार लेकर और वो देखता है कि दोनों ही सो चुके हैं और तभी उसे कुछ आवाज़ सुनाई देती है, जिसे पहले वो देखता है लेकिन इग्नोर करने की सोचता है, लेकिन वही आवाज़ उसे वापस से सुनाई देती है, इसीलिए वो वहाँ चला जाता है। और हमें सीन दिखाया जाता है सुनियान सिटी के बाहर का, जहाँ पर एक पर्सन जो है वो सुनियान सिटी के अंदर एंटर हो रहा होता है और वुजिन उसे रोकने आता है और उससे पूछता है कि आखिर वो कौन है और कहाँ से आया है।
और साथ में वो ये भी बताता है कि वो ली होंगे का डिसिपल है। और ये बात जानकर ये पर्सन जो है वो कहता है कि मेरे पास तुम्हारे फालतू बातों के लिए टाइम नहीं है, इसलिए हटो यहाँ से। लेकिन जो वुजिन है वो तो आया ही यहाँ पे उन्हें रोकने के लिए था, इसीलिए वो उनसे फाइट करने लगता है। जिसके बाद वो पर्सन जो है वो उसे रोकते हैं और उसे अपने स्क्वाड दिखाते हैं और बताते हैं कि ये टूटी हुई है और इसे ली होंगे ने तोड़ा था। और उनकी टूटी हुई स्क्वाड को देखकर जो वुजिन है वो उन्हें पहचान लेता है। और हमें इस पर्सन का इंट्रोडक्शन करवाया जाता है जिसका नाम है सोंग वैन हुआई वुशियांग सिटी का। एंड जो वुशियांग सिटी है उससे आपको कुछ याद आया? नहीं आया तो अभी थोड़ी देर में पता चल ही जाएगा आपको। वैसे तो उन्हें देखकर वुजिन काफ़ी ज़्यादा खुश होता है, लेकिन वो कहता है कि वो उस, उन्हें सुनियान सिटी के अंदर नहीं जाने दे सकता, इसीलिए उसे फाइट करना पड़ेगा। लेकिन जो यून हाई है वो तो एक ही बार में वुजिन को नीचे पटक देते हैं और जो वुजिन है वो उनका पैर पकड़ लेता है ताकि वो आगे जा ना सके। लेकिन इस बात का भी कोई फ़ायदा नहीं होता। जिसके बाद जो वुजिन है वो अपनी मास्टर यानी कि ली होंगे की सारी बातों को याद करता है और उनकी सारी सिखाई हुई टेक्निक्स को, और इससे वो अपनी ही स्कॉट को ड्रॉ कर पाता है और उस टैंक स्कॉट को टैंगाई स्कॉट को ओपन कर पाता है। और उस फ्लैशबैक को याद करता है जहाँ पे उसने सिक्सटीन फ्लोर पे ली होंगे से फाइट की थी और उन्होंने जो टेक्निक ली थी वो उसी टेक्निक को यहाँ पे यूज़ करता है और यून हाई पे वार करता है। और ये जो यून हाई की पावर है वो वाटर की पावर होती है, जिससे वुजिन बिल्कुल भी सह नहीं पाता और पीछे गिरने वाला होता है, तभी वहाँ पे ली होंगे आके उसे पकड़ लेती है। और ली होंगे जो है वो उसकी तारीफ भी करती है कि उसने काफ़ी अच्छा किया। और अपनी इतनी अच्छी तारीफ सुनने के बाद जो वुजिन है वो बेहोश हो जाता है और ली होंगे उसे साइड में रखती है। और यून हाई के सामने आके कहती है कि फाइनली तुमने एक डिसिपल को ढूंढ लिया जो उस स्क्वाड बॉक्स को ओपन करके उसकी थर्टीन स्क्वाड्स को यूज़ कर सकता है। जिस पर यून हाई कहता है कि वो पिछले पाँच सालों से ट्राई कर रहा है कि तुम उसे अपना डिसिपल बना लो, लेकिन तुमने उसे डिसिपल ना बना के ली वुजिन को बनाया जो कि पिछले तीन साल से बोल रहा है तुम्हें। और इससे आपको याद आ गया होगा कि जो स्क्वाड बॉक्स है वो वून शैंग के पास है, जिसने वुजिन से लड़ाई की थी। जिसके बाद यहाँ पर इन दोनों की काफ़ी अच्छी खासी फाइट स्टार्ट हो जाती है। और उनकी फ़ाइट जो है वो यहाँ पर क्वान के फादर लुओ शाओ को भी पता चल चुकी होती है। उन दोनों की लड़ाई की आवाज़ काफ़ी ज़्यादा तेज़ होती है और यहाँ पे क्वान के फादर जो है वो लुओ शाओ के पास आकर उसे समझाते हैं कि वो यून हाई के पास जाए, क्योंकि यून हाई के साथ उनकी कोई हिस्ट्री जुड़ी हुई है और वो जाकर उन्हें रोक सकती है, वरना अगर वो दोनों इसी तरह लड़ते रहे तो सुनिया सिटी पूरी तरह बर्बाद हो जाएगा, क्योंकि उन दोनों की काफ़ी पुरानी लड़ाई है और वो दोनों ही आपस में सरेंडर नहीं करेंगे। और लुओ शाओ एक अच्छी लड़की की तरह उनकी बात मान लेती है। जिसके बाद हमें ली होंगे और यूनहाई का सीन दिखाया जाता है जहाँ पे ऑलमोस्ट इनकी फाइट जो है वो खत्म हो चुकी होती है और ली होंगे उसमें जीत चुकी होती है, लेकिन तभी उसे आवाज़ आती है लो शाओ की यूनहाई को छोड़ने के लिए कहती है। जिसके बाद जो ली होंगे है वो वुजिन के पास जाती है और उससे कहती है कि मैं तुम्हें नहीं देखना चाहती थी, क्योंकि तुम्हारी फादर और मदर वो दोनों ही रीज़न है तुम्हें ना देखने की, लेकिन फिर भी मैं तुम्हें एक्सेप्ट करती हूँ और प्रॉमिस करती हूँ कि अब अब से मैं तुम्हें हमेशा प्रोटेक्ट करूँगी। जिसके बाद हमें नेक्स्ट सीन दिखाया जाता है यून आई और लुआ शाओ का, जहाँ पे लुआ शाओ जो है वो उसकी बैंडेज कर रही होती है और यून आई उससे पूछते हैं कि वो आखिर सुनियान सिटी में क्या कर रही है। और लुआ शाओ कहती है जब तुम्हें पहले से ही पता है कि मैं सुनियान सिटी में रहती हूँ तो तुम ये पर्सन क्यों पूछ रहे हो। और यहाँ पर यून हाई जो है वो अपने मार्शल आर्ट स्किल, डिसिपल और बाकी सब चीज़ों के बारे में बात करने लग जाते हैं, जिससे लुआ शाओ बहुत ज़्यादा गुस्सा हो जाती है और कहती है तुम्हें हमेशा से ही सभी चीज़ों की फ़िक्र रही है, लेकिन मेरा क्या, तुम्हें कभी भी नहीं लगा कि तुम्हें मेरी थोड़ी सी भी फ़िक्र करनी चाहिए। और उससे काफ़ी ज़्यादा नाराज़ होती है।
और लुओ शाओ की चिल्लाने की आवाज़ सुनकर वहाँ पे मिंग शाओ भी आ जाता है और यून हाई से पूछता है कि आखिर वो कौन है और यहाँ पर क्या कर रहा है। और जो यून हाई है वो कहता है कि क्या तुम मुझे जानते हुए हो जो तुम मुझसे इस तरह बात कर रहे हो। लेकिन जो मिंग शाओ है वो तो डायरेक्ट उन पर अटैक कर देता है और कहता है कि तुमने मेरी सिस्टर को बुली करने की हिम्मत की है, मैं तुम्हें छोड़ूंगा नहीं, और वहाँ से यून हाई को भगा देता है। जिसके बाद हमें वो शैंग को दिखाया जाता है और वो शैंग के मास्टर है यून हाई, सॉन्ग यून हाई। और अब इसे देख के तो आपको याद आ ही गया होगा वो शैंग के बारे में, बिकॉज ये काफ़ी ज़्यादा एपिसोड्स बाद दिखाया है। और यहाँ पर यून हाई जो है वो वो शैंग को बताते हैं कि वो ली होंगे के पास गए थे, लेकिन उसने अपने लिए किसी और डिसिपल को चूज़ कर लिया है जो कि ली वूजिन है। और उसने पिछले तीन सालों से ली होंगे को कहा था कि वो उसे अपना डिसिपल बना ले, और मैं उसे पिछले पाँच सालों से कह रहा हूँ, लेकिन फिर भी उसने तुम्हें डिसिपल ना बना के उसे बनाया। जिस पर वो शैंग को भी याद आता है जब उसने वूशिन से लड़ाई की थी तभी वहाँ पे वूजिन से भी मिला था वो, और उसे याद करके वो कहता है कि मुझे उसका फेस अच्छे से याद है, वो काफ़ी ज़्यादा अच्छा है मार्शल आर्ट में। जिस पे यूनहाई भी उसकी तारीफ करते हैं और कहते हैं कि हाँ उसकी पावर्स तुमसे ज़्यादा इंक्रीज़ हो चुकी है, वो तुमसे ज़्यादा अच्छा ज़्यादा अच्छा है मार्शल आर्ट में। और उनकी ये सारी बातें सुनकर जो वो शैंग है वो अपनी सारी स्कोर्स को बाहर निकाल के एक ही बार में यूज़ करके दिखाता है, जिससे यूनहाई काफ़ी ज़्यादा इंप्रेस होते हैं क्योंकि वो अपनी टेन स्कोर्स को एक ही बार में यूज़ कर रहा था और पहले वो एक एक करके यूज़ किया करता था। जिसके बाद यूनहाई काफ़ी ज़्यादा इंप्रेस हो जाते हैं और कहते हैं कि तुम अपनी काफ़ी अच्छी प्रैक्टिस कर रहे हो और तुम्हारी मार्शल आर्ट स्किल भी पहले से बेहतर है। जिसके बाद जो वो शैंग है वो उनकी स्क्वाड लेकर उन्हें देता है और बताता है कि वो मार्शल आर्ट की टेक्निक्स अपने इंजॉयमेंट के लिए सीखता है, वो उन्हें बस इंजॉय करता है, उसे कोई भी लालच नहीं है कि वो सिटी लॉर्ड बने, और वो उनकी विश है कि वो उन्हें सिटी लॉर्ड बनाए या ना बनाए। इसके बाद हमें म्यूनशांग को दिखाया जाता है जो कि हैरान परेशान अपने आप को कोस रहा होता है कि कल रात को उसने सोंग यून हाई को हिट कर दिया जो कि सिटी लॉर्ड है वुनशान सिटी के, और ये सोच सोच कर वो बिल्कुल ही पागल हो रहा होता है। और तभी वहाँ पे ली होंगी आती है और वो लुआ शाओ के बारे में पूछती है। जिसके बाद जो ली होंगी है वो लुआ शाओ के पास आती है और उससे बातें करने लगती है। एंड जो लुआ शाओ है वो कहती है कि तुम ये हमेशा मास्क क्यों पहन के रखती है, ये बहुत ज़्यादा अगली दिखता है। जिस पे ली होंगे जो है उस मास्क को हटा देती है और लुआ शाओ जो है वो उसकी तारीफ़ करती है और बताती है कि वो ब्यूटीफुल है। जिसके बाद जो ली होंगी है वो उससे कहती है कि क्या यून हाई वहाँ से चल यहाँ से चला गया। एंड जो ली लुआ शाओ है बताती है कि वो कल रात को ही जा चुका है। और साथ में ली वुजिन के बारे में पूछती है कि अभी वो कैसा है, जिस पर ली होंगे बताती है कि अभी वो ठीक है, बस उसे कुछ टाइम और चाहिए ताकि वो रेस्ट करके खुद को प्रॉपरली ठीक कर सके। साथ में वो अपने कुछ फ्लैशबैक भी बताती है, दिखाया नहीं सिर्फ बताया जाता है कि उसने अपने भाई को ली फैमिली में छोड़ दिया था जब वो सिर्फ तीन साल का था, और आज वो वाकई जब वो इतना बड़ा है तो उसे ली होंगे याद भी नहीं होगी, वो कभी भी एक अच्छी सिस्टर नहीं बन सकी, इस बात का उसे हमेशा रिग्रेट रहा है क्योंकि अपने भाई को ली फैमिली में छोड़ने के बाद वो कभी ली फैमिली से मिलने नहीं गई, लेकिन वो खुश है यहाँ पे आकर। जिस पर लुआ शाओ कहती है कि क्या वो अभी खुश है, तुमसे ये कहना चाहती हूँ कि तुम जाकर एक बार जाओ यूनजी को देख लो, तुम्हें ज़रूरत है खुद के बारे में सोचने की। जिस पर ली होंगे मना करती है और कहती है कि ये काफ़ी ज़्यादा डिफरेंट है, उसने आइस गॉड आर्ट को लर्न किया है। जिसके बाद ये बोलते हुए वो एक फ्लैशबैक याद करती है जहाँ पर वो माउंट वेंगशन गई थी, लेकिन वहाँ के डिसिपल्स ने उन्हें बताया कि अभी यून जी आई की जो हेल्थ है वो बिल्कुल भी ठीक नहीं है, उन्हें फुली रिकवर्ड होने में टाइम लगेगा, इसीलिए वो उनके रिकवर होने के बाद आए। जिस पर जो ली होंगे है वो उनसे बिना कुछ कहे वहाँ से जाने लगती है, लेकिन फिर कहती है कि जाओ यून जैंग को बता दे कि ली होंगे यहाँ पे आई थी, और ये कह के वो वहाँ से चली जाती है। जिस पर लुआ शाओ जो है वो सोंग यून हाई का नाम लेती है और कहती है कि ये सब उसकी वजह से हो रहा है, उसने तुम्हें हिट किया, ये अनबिलीवेबल है। जिसके बाद हमें सीन दिखाया जाता है वूजिन का, जो कि काफ़ी ज़्यादा खुश होता है क्योंकि उसकी जो स्क्वाड है वो उसने ड्रॉ कर ली होती है और अब वो ओपन कर सकता है उस स्क्वाड को। और तभी वहाँ पर तैंगलाई और शाओसी वूजिन से मिलने आते हैं और उनके आते ही जो वूजिन है वो तैंगलाई से फाइट करने के लिए कहता है। जिसके बाद यहाँ पर वूजिन और तैंगलाई की लड़ाई होती है, आई मीन फाइट होती है। और तैंगलाई जो है वो उसकी स्क्वाड को देखता है और जो वूजिन है वो वापस से वही सारे लेटर्स बोलता है जिससे बहुत सारे चेरी ब्लॉसम के फ्लावर्स आते हैं और अटैक करते हैं। लेकिन जब वो अटैक करता है तो वहाँ पर सिर्फ एक फ्लावर आता है और वो भी चेरी ब्लॉसम का नहीं होता है। और ये देखकर वो काफ़ी ज़्यादा शॉक होता है और तैंगला से कहता है कि वो मास्टर को ना बताए वरना उन्हें पता चला तो वो उन्हें हिट करेंगी। और वो अपना एक फ्लैशबैक याद करता है जहाँ पर ली होंगी होती है और एक छोटा सा बच्चा होता है जाई, जो कि पहले भी दिखाया गया है। और ली होंगे जो है वो उसे Martial Arts सिखा रही होती है, लेकिन जाई जो है वो नहीं सीख पाता, इसीलिए ली होंगे उसे हिट करेगी ऐसा बोलती है। और ये सुनते ही जो जाई है वो ज़मीन पर लौटकर बहुत ज़ोर ज़ोर से रोने लग जाता है। और प्रेजेंटली ये सब सोचते हुए ली वुजिन को दिखाया जाता है और इससे पता चलता है कि शायद वो छोटा बच्चा जो है वो ली वुजिन हो। जिसके बाद जो तैंगलाई है वो ली वुजिन से पूछता है कि सेकंड मास्टर कहाँ पे हैं, और ली वुजिन जो बता है वो बताता है कि वो सुबह ही अपनी ट्रेनिंग के लिए माउंटेन पे गए थे। जिसके बाद जो तैंगलाई है वो ली वुजिन को बताता है कि वो यहाँ पे दो रीज़न की वजह से आए हैं, जिनमें से पहला रीज़न ये है कि तुम्हारे मास्टर अंकल ली युनजई जो है वो माउंट वेंगचैन गए हैं विजिट करने, और वहाँ जाकर वो फर्स्ट स्ट्रीट, सेकंड स्ट्रीट और थर्ड स्ट्रीट जाओ यूनजैन क्विंग शाओ स्क्वाड स्क्वाड के लिए गए हैं। और एक फ्लैशबैक दिखाया जाता है जिसमें जिसमें वो बताते हैं कि मास्टर अंकल जो है वो पूरी रात वहीं पर खड़े रहे थे माउंट वेंगचैंग के एंट्री के लिए, लेकिन ऑलमोस्ट उन्हें वहाँ पे फाइट करने लगी जिसे कोई और वहाँ से देख रहा था। और अदर माउंटेन वाले लोग जो है वो अवॉइड करने लगे क्रॉस फायर्स को। जिसके बाद जो लिन हुन ये है यानी कि मास्टर अंकल, उन्होंने वहाँ से जाने का फैसला किया, लेकिन जाओ यूजिन उसने ऑलमोस्ट एडमिट कर लिया कि लू यूजिन ने कुछ लॉस नहीं किया और उस चीज़ में उनकी कोई भी गलती नहीं थी, जिसे सुनकर ली वुजिन काफ़ी खुश होता है और सेकंड रीज़न पूछता है। जिसके बाद वो रो ये के बारे में बताते हैं, जिसको सुनकर ली वुजिन कहता है कि ये कौन है, मुझे क्या पता। और जो शाओसी है उसे याद दिलाता है जिसके सामने तुम नॉनसेंस हरकतें कर रहे थे। जिसके बाद ली वुजिन को याद आता है कि वो ब्यूटीफुल सी लड़की जिसने अपना रुमाल उसे दिया था और क्वान लियू से उसे बचाया था। और ये याद करने के बाद जो ली वुजिन है वो खुद में शर्माते हुए बोलता है कि आप मुझे उसके पास क्यों भेज रहे हो, मैं उससे कुछ भी नहीं पूछ पाऊंगा। और उसकी ऐसी हरकत देखकर जो तैंगलाई और शाओसी है वो दोनों एक दूसरे को देखने लग जाते हैं और कहते हैं ठीक है, अगर तुम्हें इंटरेस्ट नहीं है तो हम यहाँ से जा रहे हैं। और ये सुनते ही जो वुजिन है वो उनके सामने आता है और उनसे पूछता है कि नहीं कंटिन्यू करिए, जिस पर तैंगलाई उसे कहता है कि वो यही है, वो सुनियान सिटी में आई है सेम ईयर्स के लिए और वो डॉटर है ये शाओयिंग की, जो कि डेफिनेट जर्नल है। और ये सुनने के बाद जो वुजिन है वो कहता है तो फिर वो सुनियान सिटी में क्यों आई है, जिस पर तैंगलाई बताता है कि अपनी सिकनेस की वजह से उनको कोई ऐसी बीमारी है जिसका इलाज शायद सुनियान सिटी में है। जिसके बाद शाओसी कहता है कि क्या तुम उसकी उसका फ्रेंड बनोगे। और ये बात सुनने के बाद जो ली वुजिन है उसे तो चांद तारे नजर आने लग जाते हैं कि बी फ्रेंड्स। जिसके बाद तैंगलाई उसे कहता है कि सपने सजाना बंद करो और यहाँ पर फ्लोरा कंपटीशन होने वाला है, तीन दिन बाद उस पर पहुँच जाना।
वहाँ पे सभी जगह के डिसिपल्स आएंगे, साथ में रूजेई भी, और मुझे लगता है ये बिल्कुल सही टाइम होगा तुम्हारे लिए। और ये सुनने के बाद जो वूजिन है वो कहता है कि मुझे उसके लिए मास्टर से पूछना पड़ेगा, और तैंगलाई उसे मना करता है कि किसी को भी बताना लेकिन ली होंगे को मत बताना। जिस पर ली वूजिन कहता है पर क्यों, और तैंगलाई उसे याद दिलाता है कि तुम्हें याद है ना कि उसने दाफान टेम्पल का क्या किया था, अगर वो यहाँ वहाँ पर आई तो वहाँ पे हर एक चीज़ डिस्ट्रॉय हो जाएगी। जिसके बाद ली वूजिन पूछता है कि आखिर वहाँ पे होता क्या है, एंड जो तैंगलाई है वो बताता है कि वहाँ पे पोएम्स वगैरह बोली जाती हैं और ड्रिंक वगैरह किया जाता है। ये एक फेस्टिवल टाइप का होता है जो कि ग्रैंड इवेंट होता है और बहुत सारे स्पेशल लोग आते हैं वहाँ पे। जिस पर वूजिन कहता है कि वो ड्रिंक तो कर सकता है लेकिन पोएम वो सिर्फ पोएम प्रिटेंड कर सकता है। जिस पर शाओसी कहता है कि यूनसी और वूशिन वो भी तो पोएम प्रिटेंड करते थे, तुम भी कर लेना। एंड वूशिन की बात आने के बाद जो तैंगलाई है वो कहता है कि काफ़ी ज़्यादा टाइम हो चुका है उससे मिले, वो जब से गया है तब से वो एक बार भी हमसे नहीं मिला और अभी पता नहीं वो क्या कर रहा होगा। और उसकी मनोकामना पूरी हो जाती है और तभी हमें वूशिन को दिखाया जाता है जो कि वाइट डेटी और अपने अंकल यूजी के साथ उसी पोएम फेस्टिवल की बात कर रहा होता है, जहाँ पे यूजी जो है वो उनके फादर वूशिन के फादर की एक पुरानी पोएम बताता है जिसमें moon as the home town था। एंड जो वूशिन है वो उसका मतलब बताता है कि जो मून है वो वो खुद है और उसका होम टाउन गाजी है और गाजी में ही उसके फादर की डेथ हुई थी और उसके फादर जनरल थे और जनरल का बड़ा हेड सन होने की वजह से ये उसका काम था ताकि वो अपने फादर की जगह ले सके। एंड ये अपने फादर एंड बहुत सारी चीज़ों के बारे में यहाँ पे बात होती है, लेकिन फाइनली यहाँ पे बात सिर्फ ये होती है कि इसके फादर ने इसे यहाँ छोड़ दिया था कि ये यहाँ की सारी रिस्पॉन्सिबिलिटी को संभाल पाए, और अब इसने ये काम कंप्लीट कर दिया है क्योंकि तावेतान के सभी एनिमीज़ को मार के उसने तावेतान को सभी खतरों से बचा लिया है और अब फ्यूचर में भी कोई ऐसा नहीं होगा जो तावेतान पर हमला कर सके। जिसके बाद उस वूशिन के अंकल यूजिन पूछते हैं कि अब क्या करना है, और जो वूजिन है वो कहता है कि वो अर्सीना के अनबीटेबल पेशेज को अटेंड करेगा। वैसे तो ये क्या है मुझे भी नहीं पता, पर यहीं पर आज का एक्सप्लेनेशन होता है ख़त्म।